जय हिंद दोस्तों, इटली यूरोपियन कॉन्टिनेंट का एक कंट्री है जो कि मेडिटेरेनियन सी से घिरा हुआ है। सन 2022 में इटली के इतिहास में पहली बार इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी जी बनी हैं। मेलोनी जी का 2 मार्च 2023 में भारत में आगमन हुआ। ये है इटली की पीएम मेलोनी जी और ये हैं भारत के पीएम श्री नरेंद्र मोदी जी। और बाएं पर हैं भारत की महामहिम राष्ट्रपति Shrimati Draupadi Murmu ji. Global governance news लिखता है कि मेलोनी जो हैं वो इटालियन डिक्टेटर मुसोलिनी की बहुत बड़ी सपोर्टर हैं और वो किसी भी स्पीच में अपने इस्लाम का बहुत तगड़ी से विरोध करती हैं। वन इंडिया पर 28 सितंबर 2022 को अभिजीत शंकर जी लिखते हैं, शेखर आज़ाद जी लिखते हैं कि मस्जिद नहीं, ये इटली के प्रधानमंत्री की जो नीति है उसकी बात कर रहे हैं कि मस्जिद नहीं होगा, मुसलमानों पर नया कानून आएगा। इटली की नई प्रधानमंत्री का कट्टर भाषण भारत में वायरल हो गया। जॉर्जिया मेलोनी जो हैं वो धूर दक्षिणपंथी विचारधारा को फॉलो करती हैं और 100 सालों के बाद में इटली में फांसीवाद मुसोलिनी का जो विचारधारा था उससे प्रेरित कोई विचारधारा इटली में लौट आया है। मेलोनी जी अपने भाषण में कहती हैं कि उनकी सरकार जब नया कानून बनाएगी, जब नया कानून बनाएगी उसके बाद ही इटली में किसी भी मस्जिद को बनाने की इजाज़त दी जाएगी। ये है इटली की कद्दावर नेता जॉर्जिया मेलोनी जी, देखिए ध्यान से। पाकिस्तान मूल के मशहूर स्कॉलर तारिक फ़तेह जी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, उसके लिए बहुत बहुत खेद है, भगवान उनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। तो तारिक फ़तेह जी ने जॉर्जिया मेलोनी का वीडियो अपने अकाउंट पर शेयर किया जिसमें वे मुसलमानों और मस्जिदों को लेकर बात करती नजर आ रही हैं। इटली की कद्दावर नेता जॉर्जिया मेलोनी जी अपने भाषण में क्या कही, हम लोग अभी मार्सियानो उम्ब्रिया में हैं और ये वो क्षेत्र है जहां पर एक नए मस्जिद का निर्माण होना है, लेकिन हम यहां पर पहुंचे हैं और हमने नए मस्जिद के निर्माण को रोक दिया है। जब तक हम नया नियम नहीं बना देते हैं तब तक किसी भी नए मस्जिद का निर्माण नहीं होगा। हम मस्जिदों के निर्माण को नियंत्रित करेंगे क्योंकि ये नागरिकों की सुरक्षा के लिए ज़रूरी है। ये कानून लोगों की सुरक्षा के लिए ज़रूरी है जिसे हमारे ब्रदर्स ऑफ इटली पार्टी ने ड्राफ्ट किया है।
जैसा उत्तर प्रदेश के कद्दावर नेता माननीय योगी आदित्यनाथ जी कहते हैं, उसी तरीके से इटली की कद्दावर प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी जी अपने वीडियो में कहा, हम इमामों के लिए प्रोफेशनल कानून लेकर आएंगे और उन्हें वो पालन करना होगा। हम जानना चाहते हैं कि मस्जिदों के अंदर किस तरह के लोग शिक्षा देने का काम करते हैं। मेलोनी जी बिल्कुल सही कहती हैं कि चूंकि हम इटली में रहते हैं इसीलिए उन्हें इटली के कानून का पालन करना होगा। यानी जो अपना पर्सनल कानून है, जो शरीयत कानून है, वो इटली देश में नहीं चलेगा। इटली का अपना विधायिका है, लेजिस्लेचर है, वहाँ से जो कानून पारित होगा संविधान सम्मत तरीके से देश चलेगा, किसी का अपना शरीयत कानून नहीं चलेगा, ऐसा मेलोनी जी कह रही हैं। मेलोनी जी आगे जो बात कह रही हूँ बहुत ही ज़्यादा मतलब ऐसी सेंसिटिव बात है जो उन्होंने कह दिया है। ये दिखाता है कि कितनी बड़ी और कितनी कद्दावर, कितनी वो सशक्त और कितनी मजबूत निडर नेता हैं जो पहली बार इटली की महिला प्रधानमंत्री बनी हैं। कितना बेफिक्र होकर के निडर तरीके से अपनी बातों को रखती हैं। वो आगे क्या कहती हैं कि मस्जिदों के अंदर जो भी बातचीत होगी वो इटालियन भाषा में होगी, अरबी भाषा में नहीं, ताकि इटली के लोगों को पता तो चले कि बात क्या हो रहा है। मस्जिदों के अंदर जो भी बातचीत होगी वो इटालियन भाषा में होगी, ताकि वो जो कह रहे हैं उसे हर कोई समझ सके। इसके साथ ही हम ये भी जानना चाहते हैं कि इन मस्जिदों को और उनके सांस्कृतिक संस्थानों को कौन फंड कर रहा है, क्योंकि इसमें कोई रहस्य नहीं है कि इन मस्जिदों को और ज़्यादातर सांस्कृतिक सेंटर्स को कट्टरपंथी देशों से फंड दिया जाता है। ये मेलोनी जी कह रही हैं। इन मस्जिदों और सांस्कृतिक संस्थानों को सऊदी अरबिया और कतर जैसे देशों से फंड किया जाता है, जहां पर हाथ के बदले हाथ काट लेने का कानून है, जहां पर बात बात पर फांसी देने का कानून है, जहां पर होमोसेक्स के लिए फांसी है, पत्थर मारना सजा में शामिल है, और जहां पर महिलाओं के पास कोई अधिकार नहीं है और उनके शासन का जो मॉडल है उसकी झलक हम अपने देश में नहीं देखना चाहते और उसका कोई प्रचार हम अपने देश में नहीं चाहते हैं, ऐसा मेलोनी जी कह रही हैं अपने भाषण में। ये है तारिक फतेह जी, जो कि बहुत ही सज्जन पुरुष हैं। इन्होंने अपने अकाउंट में उनका वीडियो को शेयर किया है और लिखा है, Italy's new prime minister Giorgia Meloni explains her party's proposed new law governing Islam and Muslims.
No alla nascita di nuove moschee, no fin quando non verranno approvate le norme che Fratelli d'Italia chiede a tutela dei sicure- della sicurezza dei cittadini. Noi chiediamo che ci sia un albo degli imam, vogliamo sapere chi predica nelle moschee, vogliamo che quelle prediche vengano fatte in italiano perché qui siamo in Italia e si parla la lingua italiana così tutti possono capire che cosa si sta dicendo e vogliamo sapere da dove arrivano le risorse per aprire questi centri culturali e queste moschee, perché non è un mistero che la gran parte di questi centri viene finanziato da nazioni fondamentaliste, il Qatar, l'Arabia Saudita, nazioni nelle quali vige la pena di morte per apostasia, la pena di morte per omosessualità, la lapidazione per adulterio, zero diritti per le donne. Ecco, diciamo che non sono tesi che vogliamo che vengano propagandate a casa nostra e chiediamo l'introduzione del reato di integralismo islamico. Purtroppo il fondamentalismo islamico è una realtà con la quale bisogna fare i conti, lo abbiamo visto anche in queste settimane, abbiamo visto una persona persona che è eh, quasi stata sgozzata perché indossava un crocifisso e a qualcuno dava fastidio che in Italia si potesse indossare il crocifisso. Allora noi chiediamo sicurezza per i cittadini e diciamo no alla costruzione di nuove moschee fin quando questo governo non si deciderà ad approvare le nostre proposte in materia.
Italy की माननीय प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी जी अपने भाषण में ये चीज़ कहा, आपने उसको पढ़ा होगा। और आगे फिर क्या कह रही हैं कि हम इस्लामिक कट्टरपंथियों के लिए सख्त सजा का कानून बनाएंगे और दुर्भाग्य से इस्लामिक चरमपंथ एक सच्चाई है जिसका हम हर दिन सामना करते हैं। हमने पिछले दिनों इस्लामिक चरमपंथ का सामना किया है और हमने पिछले दिनों देखा था कि किस तरह से एक इस्लामिक चरमपंथी ने क्रॉस पहनने पर एक शख्स का करीब करीब गला काट ही दिया था। क्या देखा था? पिछले दिनों हमने देखा था किस तरह से एक इस्लामिक चरमपंथी ने क्रॉस पहनने पर एक शख्स का करीब करीब गला ही काट दिया था और उसने ये काम ऐसे किया मानो इटली में क्रॉस पहनने पर पाबंदी लगी हो। उन्होंने कहा कि इसीलिए हम कह रहे हैं कि हम अपने नागरिकों की सुरक्षा के लिए सख्ततम कानून बनाएंगे और तब तक किसी और मस्जिद को बनाने की, बनने की इजाज़त नहीं देंगे जब तक हम नए कानून को पास नहीं करवा लेते हैं। हिंदू एग्जिस्टेंस लिखता है crack down on radical Islam. Middle East Eye लिखता है Meloni's victory in Italy signals the rise of global anti Muslim alliance. Modern diplo, diplomacy प्रश्न कर रहा है कि Giorgia Meloni return to Mussolini's Italy? I think yes.
द इंडियन एक्सप्रेस भी जानकारी दे रहे हैं कि meet Giorgia Meloni who may lead Italy's who may who is leading Italy's first far right government since World War Second. Wikipedia ने जानकारी दी है कि Giorgia Meloni is an Italian politician who has been serving as the prime minister of Italy since twenty second October 2022, the first women to hold this position. Hindustan news hub भी जानकारी दे रहा है कि मुसोलिनी की सपोर्टर हैं और एंटी मुस्लिम हैं और Italy's first female prime minister हैं जॉर्जिया मेलोनी जी। तो यहाँ पर करते हैं इस वीडियो का एंड। नमस्कार, जय हिंद।